प्रदेश की भाषा में कहते हैं, इस लोकसभा चुनाव में तो आप लोगों ने गर्दा कर दिया। ऐसा गर्दा कि अगर BJP का रथ मेजॉरिटी से पीछे रुका है, ये मैंने उस दिन भी बोला था और आज भी बोलता हूं, वो समाजवादी पार्टी ने रोका जब सैंतीस सीटें जीती। क्या कहना चाहते हैं?
मैं पीडीए परिवार का धन्यवाद देना चाहता हूं और समाजवादियों का पीडीए केवल नारा नहीं था, ये भावना से जुड़ा हुआ हमारा नारा बनकर के इस चुनाव में उभरा है।
आपने तो मुलायम सिंह जी का भी रिकॉर्ड तोड़ा, क्योंकि सबसे ज्यादा सीटें सैंतीस सीटें समाजवादी पार्टी ने और उसके सहयोगी कांग्रेस ने जीती। आ, 2004 में सपा ने 35 सीटें जीती थी, 26% वोट मिला था, और 2024 में रिकॉर्ड 33% वोट मिला है।
जो सीटें हम लोग जीते हैं इंडिया गठबंधन और पीडीए की रणनीति से, भारतीय जनता पार्टी के लोग बेईमानी न करते तो 50 सीटों से ऊपर ये गठबंधन सीटें जीत गया होता।
अच्छा, अभी भी आपको बेईमानी दिख रही है?
अ, कई लोकसभा की सीटें ऐसी हैं और जिस तरह से प्रशासन ने व्यवहार किया था, प्रशासन अगर निष्पक्ष रहता और जितनी भी शिकायतें समाजवादी पार्टी ने की थी उस पर इलेक्शन कमीशन एक्शन करता तो आज 50 सीटें इंडिया गठबंधन की होती और 50 से ऊपर भी हो सकती थी।
लेकिन, लेकिन सैंतीस सीटें बाद के जीतने के बाद भी आपको लगता है कि प्रशासन उन्हीं की तरफ था?
प्रशासन को ये नहीं पता था कि इंडिया गठबंधन और ये हम लोग मिलकर के इतनी सीटें जीत रहे हैं। जब उनको लगा तो जो व्यवहार उनका हो सकता है वो व्यवहार उन्होंने किया।
लेकिन
और कोई मैं पहली बार नहीं ये बात बोल रहा हूं, रामपुर का चुनाव, बदायूं का चुनाव, मेरे खुद का कन्नौज का चुनाव, मैंने अपनी आंखों से देखा कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के लोग बूथ पर जा जा करके समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं को परेशान कर रहे थे और पूरा प्रशासन उनके साथ था।
news18 india chaupal, एक ऐसा मंच जहां जब जब बात निकलेगी तो सिर्फ दूर तक नहीं बल्कि दुनिया के कोने कोने में जाएगी, क्योंकि इस बार बात होगी भारत के वैश्विक महाशक्ति बनने के लक्ष्य पर। सरकार, समाज, सेलिब्रिटी और स्पोर्ट्स स्टार्स के साथ news18 india chaupal देखिए सिर्फ news18 india पर।